सो हे गाइस, आज चलिए बनाते हैं Breadcrumbs. तो इसको आपको मार्केट से बिल्कुल ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको आप घर पे ही बना के और इसको महीनों तक यूज कर सकते हैं स्टोर करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम ले लेंगे ये रफली टूटे हुए ब्रेड या ऊपर नीचे के जो बच जाते हैं, तो इसको एजेस के साथ लेना है। तो सबसे पहले इसको रफली तोड़ लेंगे और मिक्सी के जार में डालेंगे। तो सारे इसको डाल देंगे और इसको पीस लेंगे। तो बिल्कुल इसको दरदरा पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो ये पीस के रेडी है और मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं। तो अब हम गैस पर रख देंगे कढ़ाई और Breadcrumbs इसमें डाल देंगे। तो इसको करना है ड्राई रोस्ट, क्योंकि इससे इसका मॉइस्ट निकल जाए तो ये ज़्यादा दिन तक चलेगा, वरना ये ख़राब होने का डर रहता है। तो इसको 10 से 15 मिनट तक हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो अब ये हो चुका है और इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे एक थाली में, ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। उसके बाद हम इसको भरेंगे जार में। तो इसके साउंड चेक आप देख सकते हैं। तो है ना, इसको बहुत ही इजी बनाना। तो इसको आप Breadcrumbs, ब्रेड रोल या फिर ब्रेड पकौड़े के साथ लगा के इसको फ्राई कर सकते हैं। बहुत ही क्रंची सा टेस्ट देता है। तो चलिए इसको भर लेते हैं जार में। ये पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। अब इसको मैं महीनों तक यूज़ करूँगी। आप भी बनाइए ज़रूर ऐसे, अगर आपके पास ब्रेड बचे हुए हैं तो। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Thank you, bye.